नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल झारखंड एजुकेशन में स्वागत है। फ्रेंड्स, झारखंड बीएड प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2020 के लिए एक अपडेट निकल कर आई है। शैक्षणिक वर्ष 2020-21 में जो बीएड पाठ्यक्रम के लिए जो ऑनलाइन आवेदन हो रहे थे, उसे नोवल कोरोना वायरस के वजह से लॉकडाउन जो देश में लगाया गया था, इसलिए इसका जो फॉर्म जो आवेदन किए जा रहे थे उसे स्थगित कर दिया गया था। तो इसी से संबंधित एक नए डेट को रिलीज किया गया है, एक नए डेट को प्रकाशित किया गया है कि कब से इसके जो है कि पुनः ऑनलाइन आवेदन किए जाएंगे, इसका अंतिम तिथि क्या है, मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताने वाला हूं। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिएगा। चलिए यहाँ पर क्या अपडेट्स है मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, इसका जो दिनांक यहाँ पे देखिए, ये आज का दिनांक दो छः दो हज़ार बीस, ये दिनांक देख रहे हैं। और जो विज्ञापन संख्या निकाला गया था यहाँ पे आप लोगों को ये मालूम होगा, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे क्या अपडेट्स है मैं बता देता हूँ। बीएड प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2020 के लिए आवेदन करने से संबंधित अत्यावश्यक सूचना, यानी इसके लिए जो आवेदन करना है इससे संबंधित कुछ अति आवश्यक जो सूचना है इसके बारे में कुछ यहाँ पर निकल कर आई है अपडेट्स। देखिए यहाँ पर क्या है कि परिषद द्वारा झारखंड राज्य स्थित बीएड संस्थानों के शैक्षणिक वर्ष 2020-21 में बीएड पाठ्यक्रम में नामांकन हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया को नोवल कोरोना वायरस यानी कोविड नाइन्टीन के संक्रमण के मद्देनज़र राष्ट्रीय तालाबंदी को देखते हुए विज्ञापन संख्या J C E C E C B तैंतालीस उन्नीस बाईस दिनांक अट्ठाईस तीन दो हज़ार बीस द्वारा स्थगित किया गया था। यानी जो देश में कोरोना वायरस की वजह से जो लॉकडाउन हुआ था, इसके वजह से जो है कि इसका जो ऑनलाइन आवेदन हो रहे थे उसे स्थगित कर दिया गया था। वैसे इच्छुक अभ्यर्थी जो बीएड प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2020 हेतु दिनांक 28 तीन 2020 तक ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाए हैं, वे दिनांक तीन छः दो हज़ार बीस से दिनांक छः छः दो हज़ार बीस तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यानी जो विद्यार्थी जो भी आवेदन नहीं कर पाए थे अट्ठाईस तीन दो हज़ार बीस तक, उनके लिए एक नया डेट जो है कि प्रकाशित किया गया है और वह डेट है तीन छः दो हज़ार बीस से लेकर छः छः दो हज़ार बीस तक, यानी कि आप लोग जो हैं कि ऑनलाइन ऑनलाइन कर सकते हैं। विज्ञापन संख्या J C E C E C B तैंतालीस नौ अठारह उन्नीस अठारह दिनांक दो बीस दो दो हज़ार बीस के आलोक में शैक्षणिक वर्ष 2020 के अर्हक परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को दिनांक बीस पाँच दो हज़ार बीस तक पुनः लॉगिन कर अर्हक परीक्षा का अंक पत्र अपलोड पर अपलोड एवं प्राप्तांक प्रतिशत दर्ज करनी थी। वैसे परीक्षा अभ्यर्थी के लिए विज्ञापन संख्या जे सी ई सी ई बी तैंतालीस उन्नीस अठारह दिनांक बीस दो दो हज़ार बीस के आलोक में शैक्षणिक वर्ष 2020 के अर्हक परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को दिनांक बीस पाँच दो हज़ार बीस तक पुनः लॉगिन कर अर्हक परीक्षा का अंक पत्र अपलोड एवं प्राप्तांक प्रतिशत दर्ज करना था। यानी कि वहाँ पर जो लॉगिन कर कर बीस पाँच दो हज़ार बीस तक जो है कि लॉगिन कर जो था कि उन लोगों को जो भी अंक प्रमाण पत्र था उसे अपलोड करना था और जो प्रतिशत था, प्राप्तांक प्रतिशत था उसे भी दर्ज करना था। तो वैसे अभ्यर्थी के लिए अंक पत्र अपलोड करना, अपलोड तथा प्राप्तांक प्रतिशत दर्ज करने की तिथि को एतद दिनांक छः छः दो हज़ार बीस तक विस्तारित किया जाता है। यानी कि जो लोग उस समय अपलोड नहीं कर पाए थे उन लोगों के लिए जो है कि छः छः दो हज़ार बीस तक जो है कि डेट को विस्तारित किया जाता है, यानी कि बढ़ा दिया जाता है। तो यहाँ से यह अपडेट्स निकल कर आती है कि जो लोग इसके लिए ऑनलाइन आवेदन नहीं कर पाए थे तो उन लोगों के लिए एक डेट निकाला, नया निकाला गया है, यानी कि तीन छः दो हज़ार बीस से लेकर छः छः दो हज़ार बीस तक जो है कि आप लोग पुनः ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो यही था आज का अपडेट्स। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और यदि कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।